आज की इस video के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे bina timer की मदद के star delta starter को बना सकते हैं और उसका उपयोग कर सकते हैं। दोस्तों इस video के अंदर मैं कोशिश करूंगा कि आपको जो भी मैं वायरिंग बता रहा हूं इसको मैं पूरी तरीके से प्रैक्टिकल वे में बता सकूं, ताकि अगर आपको कभी जाकर इस star delta starter को बनाना है वो भी bina timer के, तो आप आसानी से बना सको, आपको कोई भी इशू देखने को ना मिले। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको यह पता होनी चाहिए कि आखिरकार स्टार डेल्टा बनाते समय हमें किन किन चीजों की जरूरत पड़ती है। सबसे पहले दोस्तों हमें एक मोटर चाहिए होगी जिसे हम स्टार डेल्टा पे चलाना चाहते हैं। इसके बाद में मोटर को स्टार्ट करने के लिए एक स्टार्ट बटन, इसके बाद में एक स्टॉप बटन आपको चाहिए होगा जिससे हम मोटर को बंद करेंगे। इसके बाद में दोस्तों एक एमसीबी जिससे हम थ्री फेज की सप्लाई हमारी मोटर तक पहुंचाएंगे कॉन्टेक्टर की सहायता से। और साथ ही में दोस्तों हमें टोटल तीन कॉन्टेक्टर की जरूरत पड़ेगी। यहाँ पे हम तीन कॉन्टेक्टर क्यों लगा रहे हैं तो इसका आइडिया आप सभी को पहले से ही होगा। हमारे पास में जो star delta starter होता है इसमें हमें हमेशा तीन कॉन्टेक्ट की जरूरत होती है, क्योंकि हम जो हमारी मोटर को चलाते हैं वो हम हमारी मोटर को स्टार और डेल्टा पे चला रहे हैं। तो इसके अंदर से एक कॉन्टेक्टर हमारा मेन कॉन्टेक्टर होगा जो कि हमारा कंटिन्यू हमेशा ऑन ही रहता है। दूसरा हमारा एक स्टार कॉन्टेक्टर होता है जिसे हम मोटर को स्टार्ट करते समय सिर्फ 10 से 20 सेकंड के लिए ही चलाते हैं और इसके बाद में हम इस स्टार कॉन्टेक्टर को बंद करके हमारे डेल्टा कॉन्टेक्टर ऑन करा देते हैं। मतलब कि जैसे ही हमने इस बटन को दबाया हमारा मेन और स्टार ऑन हो जाता है, लेकिन 10-20 सेकंड के बाद में जितना हमने टाइमर में टाइम सेट कर रखा है उसके बाद में हमारा स्टार बंद होकर हमारा डेल्टा ऑन हो जाता है। हमारा मेन तो हमेशा ऑन ही रहेगा। तो ये हमारा star delta starter होता है। लेकिन दोस्तों अभी इस video के अंदर हम क्या चीज अलग करने वाले हैं, हम करने वाले हैं हम यहाँ पर बिना कोई भी टाइमर को उपयोग करे हम star delta starter बनाने वाले हैं। आखिरकार दोस्तों इसकी जरूरत क्यों पड़ती है तो हम सभी को पता है, कई बार जब हम हमारा interview देने जा रहे होते हैं तो उस समय हमारे प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस को चेक करने के लिए कि हमें कितना नॉलेज है उस चीज को चेक करने के लिए हमसे कई बार इस तरीके के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि आप bina timer की मदद से star delta starter कैसे बनाओगे, बना के बताओ। या फिर कई बार ऐसा भी होता है कि प्रैक्टिकल कभी हमारी इंडस्ट्री के अंदर हमारा टाइमर खराब हो गया और हमारे पास में कोई और टाइमर स्पेयर में है भी नहीं, तो उस समय हम क्या करेंगे, उस समय हम हमारे प्लांट को बंद थोड़ी करेंगे, तो उस समय हम bina timer के कैसे इस स्टार्टर को ऑपरेट करेंगे। तो वही सब चीजें इस video में आसानी से हम जानने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहली चीज तो एक बात आप सभी को हमेशा क्लियर होगी कि जब भी हम star delta starter की बात करते हैं या किसी भी स्टार्टर की बात करते हैं तो इसके अंदर हम दो तरह की वायरिंग करते हैं। एक हमारी वायरिंग होती है जिसे हम power wiring बोलते हैं और दूसरी हम वायरिंग जिसे बोलते हैं हम control wiring बोलते हैं। अभी हम सबसे पहले power wiring को देख लेंगे, उसके बाद में हम control wiring को देख लेंगे। अगर आपको पहले से star delta starter की power wiring आती है तो मैं यहाँ पे स्क्रीन पर आपके सामने एक टाइम रेंज लगा दूंगा, आप डायरेक्ट इस video को उस टाइम पे जाके देख लो। इस टाइम से अगर आप इस video को देखोगे तो आपको डायरेक्ट control wiring ही देखने को मिलेगी, क्योंकि जो power wiring होती है वो power wiring तो हमारी पूरी तरीके से सेम ही होगी। नॉर्मल स्टार डेल्टा और star delta without timer, इन दोनों की power wiring तो पूरी तरीके से सेम ही है। लेकिन फिर भी हम सबसे पहले power wiring देख लेते हैं। तो दोस्तों power wiring के अंदर सबसे पहली चीज हमारी क्या होगी, हम सभी को पता है हमें थ्री फेज की सप्लाई चाहिए होगी, क्योंकि हमें थ्री फेज की मोटर ऑपरेट करनी है। तो 3 phase motor ऑपरेट करने के लिए सबसे पहले हम हमारी एमसीबी के अंदर रेड फेज लाके जोड़ेंगे। तो यहाँ पे मैं इसे रेड कलर से चेंज कर देता हूँ। इसके बाद में दोस्तों हमें एक येलो फेज चाहिए होगा, तो यहाँ पे हमारा दूसरा फेज जो कि येलो फेज है इसे येलो फेज यहाँ लगा देता हूँ। इसके बाद में दोस्तों हमारा थर्ड फेज ब्लू फेज होगा, तो यहाँ पे मैं हमारे ब्लू फेज को कनेक्ट कर देता हूँ। तो दोस्तों हमारे सामने total R Y B three phase की सप्लाई आ गई है। इसके बाद में दोस्तों ये थ्री फेज की सप्लाई है, आपको क्या करना है, इस एमसीबी के आउटपुट से आपको इस सप्लाई को उठाकर हमारे ये जो कॉन्टेक्टर है इस कॉन्टेक्टर में जोड़ देना है। इसके बाद में दोस्तों नेक्स्ट चीज आप क्या करेंगे, नेक्स्ट चीज दोस्तों जो आपने फर्स्ट कॉन्टेक्टर में हमारा ये आर वाई बी लाके जोड़ा, यहीं से ही आप रेड येलो ब्लू फेज हमारे इस दूसरे कॉन्टेक्टर में लाके भी जोड़ देंगे। तो मैं क्या करूंगा, सबसे पहले यहाँ से एक रेड फेस ले लूंगा, तो रेड फेस को मैं यहाँ से लेके हमारे इस कॉन्टेक्टर में लाके जोड़ देता हूँ और इसे मैं यहाँ पे रेड कलर दे देता हूँ। इसके बाद में दोस्तों सेम चीज मुझे येलो फेस के साथ भी करनी है, येलो फेस को भी मुझे लाके इस कॉन्टेक्टर में जोड़ना है, तो मैं यहाँ पे येलो फेस को भी लाके इस कॉन्टेक्टर में जोड़ देता हूँ। तो मैंने ये येलो फेस भी लाके कॉन्टेक्टर में जोड़ दिया। इसके बाद में दोस्तों तीसरी चीज मैंने आपको बताया, जैसे ब्लू फेस भी हमको करना है। तो अब दोस्तों अभी तक हमने क्या किया, हमारे आर वाई बी हमारे एमसीबी से पहले कॉन्टेक्टर में दिया और यहीं से ही हमने हमारे दूसरे कॉन्टेक्टर में रेड येलो ब्लू फेस दे दिए हैं। अब इसके बाद में दोस्तों आपको क्या करना है, तीसरे कॉन्टेक्टर पे आना है। तीसरा कॉन्टेक्टर क्या है, तीसरा कॉन्टेक्टर है हमारा स्टार कॉन्टेक्टर। अब स्टार कॉन्टेक्टर के अंदर हम क्या करते हैं, तो काफी सिंपल चीज है दोस्तों। स्टार कॉन्टेक्टर के अंदर आप जो ऊपर के टर्मिनल है, इन ऊपर के टर्मिनल को डायरेक्ट ऐसे शॉर्ट कर दीजिए। मतलब कि हमारे जो ऊपर के तीनों पॉइंट है ना कॉन्टेक्टर के, इन तीनों को आपको बस इस तरीके से शॉर्ट कर देना है। एक वायर को उठाना है, इसमें डाल देना, इस वायर को निकाल के फिर इसमें डाल देना, तो ये ऊपर से ऐसे शॉर्ट हो जाएंगे। तो दोस्तों इतनी चीज तो अभी तक हमारी हो गई है power wiring में। power wiring में दोस्तों हमारा एनओएनसी तो हमारी जरूरत ही नहीं पड़ेगी। अभी इस स्टार बटन को मैंने डिलीट मार दिया है। अभी दोस्तों हमको सिर्फ मोटर की वायरिंग करनी है। power wiring में क्या होता है, power wiring में हमारी सिर्फ रेड येलो ब्लू फेस कैसे हमारे लोड के पास में जा रहा है वो चीज हम power wiring में देखते हैं। control wiring के अंदर हम हमारी मोटर के अंदर जो सप्लाई वो सप्लाई कैसे भेजे, पहले कहाँ से भेजे फिर कहाँ से भेजे, वो चीज हम control wiring में देखते हैं। मतलब कि control wiring के अंदर हम देखेंगे कि पहले कौन सा कॉन्टेक्टर स्टार्ट करना है, फिर कौन सा कॉन्टेक्टर स्टार्ट करना है, उस कॉन्टेक्टर को कितनी देर तक स्टार्ट करना है, ये सब चीजें हम कंट्रोल में देखेंगे। लेकिन पावर के अंदर हम क्या देखते हैं, पावर के अंदर हम हमारी मोटर के अंदर सिर्फ रेड येलो ब्लू फेस लाके जोड़ देते हैं, फिर बाद में उसको कंट्रोल हम control wiring से करते हैं। तो आपको भी सबसे पहले इसी तरीके चलना है जो कि अभी तक मैंने किया है। आपको भी बस ऐसे लाके हमारी वायरिंग कर देनी है। इसके बाद में दोस्तों नेक्स्ट आपको क्या करना है, आपको आपकी मोटर के ऊपर टर्मिनल बॉक्स देखने को मिलता है। अभी यहाँ पे मैंने सिर्फ मोटर लगा रखी है, तो मोटर के ऊपर आपके क्या होता है, हमारे टर्मिनल बॉक्स होता है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक टर्मिनल बॉक्स भी लेके आ जाता हूँ जिससे आपको समझने में आसानी रहे। तो दोस्तों टर्मिनल बॉक्स लाने के लिए मैं यहाँ पे वापस एक इंसर्ट इमेज करता हूँ। यहाँ पे टर्मिनल बॉक्स भी मेरे पास में इमेज है, यहाँ पर मैं इसे यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ।
अब दोस्तों यहाँ पर टर्मिनल बॉक्स की इमेज डालने से क्या होगा, आपको समझने में ज्यादा आसानी रहेगी। हमारी मोटर के ऊपर हमको भी इस तरीके से टर्मिनल ही देखने को मिलते हैं जिसके अंदर हम हमारी सप्लाई को लाके जोड़ते हैं। तो आपके सामने भी इस तरीके छह टर्मिनल होंगे। तो अब आपको इसके अंदर हमारे आर वाई बी फेस लाके कैसे जोड़ना है, अब आप उस चीज को देख लीजिए। तो दोस्तों अभी मैं क्या करता हूँ, यहाँ से कनेक्टर को सिलेक्ट करता हूँ और कनेक्टर को सिलेक्ट करके यहाँ से हमारी जो हमारा जो फर्स्ट कॉन्टेक्ट है, इस फर्स्ट कॉन्टेक्टर के अंदर ऐसे आप ओवरलोड रिले को डाल देंगे। ओवरलोड रिले डालने से क्या होगा, हमारे मोटर को प्रोटेक्शन मिल जाएगी। ज्यादा करंट जब मोटर लेगी तो ऑटोमेटिक हमारी ये रिले हमारे सिस्टम को ट्रिप कर देगी। तो इसके लिए हम इस ओवरलोड रिले को हमारे फर्स्ट कॉन्टेक्टर जो मेन कॉन्टेक्टर है उसके अंदर डाल देते हैं। और इसके बाद में हमारी सप्लाई है जो R Y B blue phase जो हमने यहाँ पे ले रखे थे वो अब हमें यहाँ पे मिल जाता है। तो अब मेरे को क्या करना है, हमारे सबसे पहले रेड फेस लेना है और यहाँ से रेड फेस लेके हमारी जो मोटर का पहला टर्मिनल आपको दिख रहा है इस पहले टर्मिनल में ले जाके जोड़ देना है। तो मैंने अभी यहाँ पे रेड फेस लाके जोड़ दिया। अब इसके बाद में दोस्तों नेक्स्ट चीज मैं क्या करूंगा, नेक्स्ट चीज मैं हमारे जो येलो फेस है उस येलो फेस को हमारे सेकंड टर्मिनल में लाके जोड़ दूंगा। तो यहाँ से मैं करता हूँ, हमारे एक वायर को लेता हूँ और यहाँ से लाके मैं इस सेकंड टर्मिनल पे ले जाके जोड़ देता हूँ और इसे मैं यहाँ से येलो कलर में चेंज करता हूँ। तो येलो फेस भी हमारी मोटर को मिल गया। इसके बाद में दोस्तों हमारा तीसरा जो फेस है, जो ब्लू फेस है, उसको भी मेरे को लाके हमारे इस तीसरे टर्मिनल पे लाके जोड़ देना है। तो मैंने यहाँ पे तीसरे टर्मिनल पे लाके हमारे ब्लू फेस को जोड़ दिया है। तो मेन के बाद में हमारी डेल्टा की वायरिंग कैसे होगी, तो डेल्टा की वायरिंग के लिए काफी ज्यादा सिंपल सा है। हमारे जहां पर हमने आर फेस जोड़ा उसके नीचे से आप एक वायर लेंगे और उस वायर को ले जाके हमने जहां पर हमारे मोटर के टर्मिनल में रेड फेस जोड़ रखा था इसी के सामने वाले टर्मिनल में लाके आपको जोड़ देना है। तो यहाँ पे मैं लाके इस जगह जोड़ देता हूँ। तो यहाँ से लाके मैंने इसमें हमारा रेड फेस दे दिया। तो इसमें मैं यहाँ पे कलर इसको चेंज कर देता हूँ जो कि रेड में कर देता हूँ। तो अब हमारी मोटर को इस साइड से भी रेड फेस मिल गया और इस साइड से भी हमारे डेल्टा कॉन्टेक्टर से भी रेड फेस मिल गया। अब इसके बाद में दोस्तों नेक्स्ट चीज में क्या करनी है, नेक्स्ट चीज मेरे को येलो फेस लाके जोड़ना है। तो वापस से इस डेल्टा कॉन्टेक्ट का जो येलो मिल रहा है मुझे यहाँ से लूंगा एक फेस और यहाँ से लाके हमारे इसमें मैं येलो फेस भी दे दूंगा। तो दोस्तों यहाँ पे लाके मैंने यहाँ से येलो फेस भी जोड़ दिया है। अब इसके बाद में आखिरी के अंदर मेरे को ब्लू फेस जोड़ना है, तो ब्लू फेस को भी हमारे आखिरी टर्मिनल पे ले जाके जोड़ दूंगा। तो यहाँ से मैं ये ब्लू फेस लेता हूँ और इसको ले जाके मैं इस जगह तीसरे टर्मिनल पे जोड़ता हूँ और यहाँ से मैं इसका ब्लू कलर चेंज करता हूँ। तो दोस्तों अभी तक आपने क्या क्या चीजें देखी, तो अभी तक हमने हमारे star delta starter के मेन कॉन्टेक्ट के वायरिंग और डेल्टा कॉन्टेक्ट के वायरिंग कर ली है और हमारी जो मोटर है इस मोटर पे भी हमारे पूरी तरीके से वायरिंग कंप्लीट हो चुकी है। लेकिन बस आखिरी के अंदर हमारे स्टार कॉन्टेक्टर की वायरिंग बाकी है। तो स्टार की वायरिंग कैसे करते हैं, तो स्टार की वायरिंग काफी ज्यादा सिंपल है। आपको क्या करना है दोस्तों, हमारा जो डेल्टा है इस डेल्टा में हमारे आर वाई भी हमने ये जहाँ फेज जो निकाले ना, जो हमारे मोटर से टर्मिनल आ रहा है यहाँ तक, आपको यहीं से ही यहीं से आपको वायर लेना है। आपको ये जो तीनों इन तीनों को ले जाके हमारे स्टार में जोड़ देना है। तो सबसे पहले मैं यहाँ से रेड ले लेता हूँ, रेड से लेके हमारे इस पहले टर्मिनल पे रेड फेस लाके जोड़ देता हूँ।
इसके बाद में यहाँ से मैं इसका कलर चेंज कर लेता हूँ रेड में। इसके बाद में दोस्तों दूसरी चीज हमारा येलो है, तो येलो को मैं यहाँ से लेके हमारे यहाँ पे लाके जोड़ देता हूँ, तो हो गया ये हमारा येलो फेस। और आखिरी के अंदर हमारा जो ब्लू फेस बचता है, इस ब्लू फेस को भी मैं यहाँ से कनेक्ट कर लेता हूँ और हमारा ये यहाँ पे लाके मैं हमारे ब्लू फेस को जोड़ देता हूँ। तो दोस्तों अभी तक जितनी भी मैंने वायरिंग आपको समझाई है, अगर आपको पूरी तरीके से कंप्लीट समझ में आ गई है, आप इसे कर लोगे, तो इसका मतलब अब आप स्टार डेल्टा कभी भी अगर आप बनाना चाहते हो तो उसकी आप power wiring कर लोगे। बस इतना सा ही हमारी power wiring में होता है, जो कि power wiring काफी ज्यादा सिंपल होती है, हम बिना मतलब इसमें कंफ्यूज होते हैं। लेकिन दोस्तों अब हम नेक्स्ट क्या देखेंगे, हम नेक्स्ट देखेंगे हमारी star delta starter की control wiring. वो control wiring हमारे लिए काफी जरूरी है, लेकिन इस video के अंदर हम साथ साथ देखेंगे star delta starter control wiring without timer. वो हमारा मेन पॉइंट है, हम bina timer के कैसे बनाएंगे, तो वो भी काफी ज्यादा सिंपल है। इसके लिए दोस्तों अभी जो मैं सॉफ्टवेयर यूज कर रहा हूँ, ये कर रहा हूँ मैं वंडर शेयर का EdrawMax सॉफ्टवेयर। इसके अंदर यहाँ पे फंक्शन है, यहाँ पे मैं प्लस बटन दबाऊंगा और मेरे पास में एक न्यू टैब खुल जाएगा। यहाँ पे तो मेरा ये सेव है power wiring. नेक्स्ट स्टेप पे मैं क्या करूंगा, हमारे यहाँ पे control wiring सेव कर लूंगा। तो अब यहाँ पे मैं control wiring बना रहा हूँ, तो control wiring बनाने के लिए भी मेरे को वापस से वही चीज करनी है। हमारी क्या क्या चीजें मुझे जरूरत पड़ेगी उन सभी को मैं ले लेता हूँ। तो मुझे कॉन्टेक्टर चाहिए होगा, हमारी ओवरलोड चाहिए होगी, स्टार्ट बटन स्टॉप बटन दोनों चाहिए होंगे। बस इन सभी चीजों की हमें जरूरत पड़ती है। लेकिन दोस्तों आपको वापस से ध्यान रखना है, हमारा हम star delta starter की बात कर रहे हैं, इसलिए अभी हमें यहाँ पर हमारे तीन कॉन्टेक्टर की जरूरत पड़ेगी। तो ये हमारा स्टार्ट बटन स्टॉप बटन इनकी तो हमें जरूरत पड़ेगी, लेकिन हमारा जो कॉन्टेक्टर हमें तीन चाहिए। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ से इस कॉन्टेक्ट कॉपी कर लूंगा और यहीं पे हमारे इस कॉन्टेक्ट को एक और पेस्ट कर लूंगा और साथ ही साथ एक और पेस्ट करूंगा। तो ये होगा मेरे पास में तीन कॉन्टेक्टर, एक हमारा वही चीज हमारा मेन कॉन्टेक्टर, दूसरा स्टार कॉन्टेक्टर, तीसरा डेल्टा कॉन्टेक्टर। इसके बाद में दोस्तों हमारे जो रिले है, जो ओवरलोड रिले जैसे हम बोलते हैं, इसे हमें ले जाके कहाँ जोड़ूंगा, हमारे मेन कॉन्टेक्टर में। यानी यही चीज आप ये समझ लीजिए, आपके पास में यही चीज है, आपके पास में बनी बनी, आप इसी के अंदर ही वायरिंग करोगे। तो सबसे पहले मैं इसी तरीके से हमारे सेकंड वायरिंग को जमा रहा हूँ ताकि आपको आसानी से क्लियर हो। और इस जगह मैंने यहाँ पे स्टार और स्टॉप के बटन भी लगा दिए हैं। अब दोस्तों क्या होता है control wiring के अंदर क्या होता है, काफी ज्यादा सिंपल है। अभी हमारे एक timer की भी जरूरत पड़ती है, लेकिन हम bina timer कर रहे हैं तो हमको timer तो चाहिए ही नहीं। अब दोस्तों देखिए काफी ज्यादा सिंपल सी चीज है। आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको एक फेस को कहीं से भी ले लेना है। जैसे कि मान लेते हैं कि मैं क्या करूंगा, यहाँ से एक फेस को ले लूंगा या यहाँ से एक फेस को ले लूंगा, और उस फेस को ले जाके आपको सबसे पहले हमारी जो रिले है ना, जो हमारी power wiring के अंदर हमने देखी थी, यहाँ पे जो हमारी रिले लगा रखी है, इस रिले के एनसी टर्मिनल में हम ले जाके उस फेस को जोड़ देंगे। तो अभी मैं क्या करता हूँ, हमारी जो रिले का एनसी टर्मिनल है, इस एनसी टर्मिनल में मैं एक फेस लाके हमारे जोड़ देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक रेड फेस लाके जोड़ दिया। अभी दोस्तों मैं वापस से क्लियर करना चाहता हूँ कि आखिरकार रेड फेस मैंने कहाँ से लिया। तो दोस्तों रेड फेस मैंने लिया है हमारे एमसीबी के आउटपुट से, जो हमारा कॉन्टेक्टर के पहले जो हमने रेड फेस सप्लाई यूज करी यहाँ से लिया है, या फिर आप कहीं और से भी ले सकते हो।
तो इस चीज का आपको ध्यान है, रेड फेस आपको यहीं से लेना है। आप ऐसी गलती मत करना कि आप रेड फेस इस जगह से ले लो, हमारी मोटर के यहाँ से ले लो, ऐसा नहीं करना है। हमारी जो मेन सप्लाई आ रही है, इस मेन सप्लाई में कहीं से भी एक फेस लेना है और उस फेस को ले जाके आपको सबसे पहले हमारे कहाँ जोड़ देना है, हमारी जो रिले है, इस रिले के एनसी टर्मिनल में हमको जोड़ देना है। तो मैंने भी सेम यही चीज हमारे सेकंड पेज पे करी है। ये मैं सेकंड पेज पे इसलिए बना रहा हूँ ताकि मैं अगर यहाँ पे बनाऊंगा तो आपको अच्छे समझ में आएगा। अगर मैं पहली ड्राइंग में ही इसको कंप्लीट करूंगा इस पावर के साथ में तो आपको यहाँ पे काफी ज्यादा मुश्किल होगी समझने में, क्योंकि यहाँ पे पहले से इतने सारे वायर हमने बना रखे हैं। तो अभी सेकंड के अंदर हम सबसे पहले एनसी के अंदर एक फेस लाके जोड़ेंगे। इसके बाद में दोस्तों नेक्स्ट चीज आपको क्या करनी है, यहाँ से हमारे फेस को बाहर निकालना और इस फेस को बाहर निकाल के हमारा जो स्टॉप बटन है, इस स्टॉप बटन के अंदर आपको ले जाके जोड़ देना है। अब दोस्तों इसके बाद में नेक्स्ट चीज हमारी क्या रहेगी, तो नेक्स्ट चीज हमारी रहेगी जो स्टॉप बटन है ना, स्टॉप बटन से हमने फेस लाके जोड़ा, इस स्टॉप बटन के आउटपुट से हम ले जाके हमारा जो स्टार्ट बटन है यहाँ पे लाकर एक फेस को जोड़ देंगे। तो यहाँ से मैं इसका आउटपुट निकाल लेता हूँ और इसको निकाल के और स्टार्ट बटन के टर्मिनल पे लाके मैं इस फेस को जोड़ देता हूँ। अब इसके बाद में नेक्स्ट चीज आप क्या करेंगे, नेक्स्ट चीज दोस्तों आपको जो स्टार्ट बटन है, इस स्टार्ट बटन के आउटपुट से एक फेस को लेना है, इस आउट स्टार्ट बटन के आउटपुट से एक वायर को उठाना है और इसको ले जाके हमारा जो डेल्टा कॉन्टेक्टर है, जो बीच का डेल्टा कॉन्टेक्टर है, इस डेल्टा कॉन्टेक्टर के ले जाके एनसी में जोड़ देना है। यहाँ से मैं एक वायर को उठाता हूँ तो मैं यहाँ से इस डेल्टा के एनसी में ले जाके हमारे इस फेस को जोड़ देता हूँ। तो ये चीज हमारी वायरिंग होगी। हमारे डेल्टा के एनसी तक हमारा फेस आ गया है। अब दोस्तों इसके बाद में हमारे डेल्टा कॉन्टेक्टर के एनसी के आउटपुट से आपको एक फेस को उठाना है और उसको ले जाके हमारा जो स्टार कॉन्टेक्टर है, इस स्टार कॉन्टेक्टर के ए वन टर्मिनल में हमको जोड़ देना है। तो अब यहाँ पे इतना करते ही हमारा जो स्टार कॉन्टेक्टर है, इस स्टार कॉन्टेक्टर की वायरिंग पूरी तरीके से हो गई है। जैसे ही मैं, मैं हमारी मोटर को स्टार्ट करने के लिए इस स्टार्ट बटन को दबाता हूँ, स्टार्ट बटन के दबाते ही हमारा डेल्टा कॉन्टेक्टर तो स्टार्टिंग बंद रहता है, तो बंद रहने की वजह से हमारा जो स्टार कॉन्टेक्टर है, इस स्टार कॉन्टेक्टर यहाँ पे फेस मिल जाता है और हमारा स्टार कॉन्टेक्टर होना जाता है। लेकिन दोस्तों अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप डायरेक्ट इसी तरीके से वायरिंग कर लीजिएगा, आपको पूरी तरीके से क्लियर हो जाएगा। इसके बाद में दोस्तों नेक्स्ट चीज आपको क्या करनी है, आपको एक और फेस को लेके हमारे जो स्टार बटन का पहले का पॉइंट है ना, आपको आउटपुट से नहीं लेना। अभी जो आपने एक फेस आउटपुट से लिया, इसको ले जाके आपने यहाँ पे डेल्टा के एनसी में जोड़ा था और डेल्टा के एनसी के आउटपुट से आपने स्टार कॉन्टेक्ट को चला लिया था, लेकिन आपको इस स्टार बटन के पहले से एक और फेस लेना है। अब इस पहले से मैं एक और फेस ले लेता हूँ और इस फेस को आप ले जाके आपको पता है कहाँ जोड़ना है, इस फेस को उठा के हमें हमारा जो स्टार कॉन्टेक्टर है, इस स्टार कॉन्टेक्टर के एनओ में ले जाके जोड़ देना है। अब दोस्तों स्टार कॉन्टेक्टर के एनओ में ले जाके जोड़ने से क्या होगा, तो इस एनओ में ले जाके जोड़ने से हम क्या करेंगे, हम इस स्टार कॉन्टेक्टर के एनओ की मदद से हमारे इस मेन कॉन्टेक्टर ऑन करेंगे। तो अब इसके बाद में आपको क्या करना है, जो स्टार कॉन्टेक्टर का आउटपुट का एनओ है, यहाँ से एक वायर को उठा के हमारा जो ये मेन कॉन्टेक्टर है इसके ए वन में ले जाके जोड़ देना है। तो अभी तक हमने क्या क्या चीजें देखी, अभी तक हमने देखी कि हमारा मेन कॉन्टेक्टर और स्टार कॉन्टेक्टर ऑन हो चुका है।
लेकिन दोस्तों इसके बाद में अब हमें नेक्स्ट चीज क्या करनी होगी, तो दोस्तों नेक्स्ट चीज हमें होल्डिंग करनी है। सबसे पहले होल्डिंग का मतलब अगर हम इस स्टार्ट बटन को छोड़ देते हैं तो भी हमारे कॉन्ट्रैक्टर ऑन रहे, हमें कोई भी प्रॉब्लम देखने को ना मिले, हमारा ऑटोमेटिक सिस्टम बंद ना हो, तो उसके लिए हम होल्डिंग कैसे करेंगे इस टाइप के सर्किट डायग्राम में। तो सिंपल सी बात है दोस्तों, हमारा जो मेन कॉन्ट्रैक्टर का ए वन पॉइंट है, यहाँ से आपको एक वायर को लेना है और वो हमारा जो एनओ टर्मिनल है, इस एनओ टर्मिनल पे, इसी मेन कॉन्ट्रैक्टर एनओ टर्मिनल पे जाके जोड़ देंगे। अब इसके बाद में दोस्तों नेक्स्ट चीज आप क्या करेंगे, नेक्स्ट चीज हमारा जो दूसरी साइड का एनओ टर्मिनल है, यहाँ से हम एक वायर को उठाएंगे, हमारी जो मोटर को स्टॉप करने वाला बटन था यहाँ पे लाकर जोड़ देंगे और इतना करते ही हमारी होल्डिंग हो चुकी है। तो दोस्तों फिर भी अगर आप एक बार होल्डिंग को समझ लीजिए, होल्डिंग के लिए आपको क्या करना है, हमारा जो ए वन टर्मिनल था ना, इस ए वन टर्मिनल से आपको सिर्फ एक लूप उठाना है और एनओ पे जोड़ देना है। इसी हमारे मेन कॉन्ट्रैक्टर है, क्योंकि अभी हम मेन कॉन्ट्रैक्टर की होल्डिंग करते हैं स्टार डेल्टा में, तो मेन कॉन्ट्रैक्टर के एनओ पे लाके आपने जोड़ दिया। इसके बाद में दोस्तों दूसरी साइड का जो एनओ है, यहाँ से एक वायर को आप उठाइए और यहाँ से उठा के आप जो हमारा स्टॉप बटन है, इस स्टॉप बटन के आउटपुट में लाके जोड़ दीजिए। आप यहाँ पे भी लाके जोड़ सकते हैं, इसके साथ साथ आप इस जगह जो स्टार्ट बटन है, स्टार्ट बटन के इनपुट में लाके भी जोड़ सकते हैं। आप इन दोनों में कहीं भी लाके जोड़ सकते हैं। तो अभी इतना करती हमारी जो होल्डिंग है वो होल्डिंग भी हो चुकी है। मतलब कि अब क्या होगा, अगर हमने स्टार्ट बटन दबाया और एक बार हमारा मेन कॉन्टेक्टर ऑन हो गया और अगर हमने इस स्टार्ट बटन को छोड़ भी दिया तो भी हमारा मेन कॉन्टेक्टर कंटिन्यू ऑन ही रहेगा, वो ऑटोमेटिक बंद नहीं हो जाएगा। तो ये चीज भी अब हमने कर ली है। अब दोस्तों इतना करते ही हमारी लगभग लगभग 90% वायरिंग हो गई है, क्योंकि हमने स्टार की वायरिंग कर ली, हमने हमारे मेन कॉन्टेक्टर की वायरिंग कर ली, लेकिन बस आखिरी के अंदर हमारी सिर्फ डेल्टा की वायरिंग बाकी है। तो डेल्टा की वायरिंग कैसे करेंगे, तो दोस्तों देखिए डेल्टा की वायरिंग काफी ज्यादा आसान है, आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। आप देखिए काफी ज्यादा सिंपल होगी। हमारा जो ये स्टार्ट बटन है, इस स्टार्ट बटन के पहले से हम सभी को याद है हमने क्या किया था, हमने एक वायर को उठाया था और ये वायर को क्यों उठाया था, हमारे इस मेन कॉन्टेक्टर ऑन करने के लिए। तो अभी ये वायर कहाँ जा रहा है आप इसको देखिए, हमारा ये वायर यहाँ से उठ के हमारा जो स्टार कॉन्टेक्टर है, स्टार कॉन्टेक्टर के एनओ में जाके जुड़ रहा है। अब ये स्टार कॉन्टेक्टर जैसे ही ऑन होता है तब इसके एनओ से आउटपुट में सप्लाई निकलती है और हमारी ए वन पे चले जाती है और हमारा मेन कॉन्टेक्टर ऑन हो जाता है। लेकिन अब आपको क्या करना है, हमारा जो एनओ टर्मिनल है ना, इसी एनओ टर्मिनल जो आउटपुट का एनओ है, आपको इनपुट के एनओ से काम नहीं है, हमें आउटपुट के एनओ से काम है। तो अब हम क्या करेंगे, इस आउटपुट के एनओ से एक वायर को लेंगे और इस वायर को लेके हमारे एनसी टर्मिनल में जोड़ देंगे। हमारा जो स्टार कॉन्टेक्ट, इसी स्टार कॉन्टेक्ट के एनसी में जोड़ देंगे। तो यहाँ पे ये चीज मैंने कर ली है, हमने स्टार कॉन्टेक्टर के जो एनओ का आउटपुट था यहाँ से एक वायर को उठा के हमारे एनसी में जोड़ दिया है। अब दोस्तों इसके बाद में नेक्स्ट चीज आपको क्या करनी है, आपको सिर्फ ये जो एनसी का आउटपुट है, अब एनसी का आउटपुट कौन सा हो गया, ये वाला हो गया। तो यहाँ से आपको सिर्फ एक वायर को लेना है और इस वायर को ले जाके हमारा जो ए वन टर्मिनल है ना, इस ए वन टर्मिनल में ले जाके आपको जोड़ देना है। तो यहाँ से एक वायर को उठा के मैंने इस ए वन टर्मिनल में जोड़ दिया है। अब दोस्तों इतना करते ही हमारा जो ये पूरा star delta starter control wiring है वो भी पूरी हो चुकी है। अब बस हमें हमारे star delta starter के तीनों कॉन्ट्रैक्टर पे सिर्फ न्यूट्रल को लाके जोड़ना है। हमको सिर्फ हमारे न्यूट्रल को लेना है और सबसे पहले हमारे मेन कॉन्ट्रैक्टर के ए टू पे दे देना है, यहाँ पे न्यूट्रल दे देंगे। इसके बाद में हम नेक्स्ट चीज क्या करेंगे, हमारा जो ये हमारा डेल्टा कॉन्टेक्टर, डेल्टा कॉन्टेक्टर के यहाँ पे न्यूट्रल दे देंगे और आखिरी के अंदर हम यहाँ से एक लूप लेके हमारे स्टार को भी न्यूट्रल दे देंगे और इतना करते हैं हमारी न्यूट्रल की भी वायरिंग हो गई। तो दोस्तों अभी तक हमने जितनी भी चीजें देखी इसको अब हम एक बार प्रैक्टिकली समझ लेते हैं कि आखिर ये कैसे काम कर रही है। तो अब आपको क्या करना है दोस्तों, हमारे star delta starter केस में क्या होता है, जैसा कि मैंने आपको बताया था, हमारे सबसे पहले हम क्या करते हैं, बटन को दबाते हैं, स्टार बटन को, तो क्या होता है हमारा स्टार कॉन्टेक्टर और हमारा मेन कॉन्टेक्टर ऑन हो जाता है। लेकिन उसके बाद में हम एक टाइमर को लगाते हैं और वो टाइमर क्या करता है, हमारा 10 सेकंड बाद 15 सेकंड बाद हमारी स्टार कॉन्टेक्टर को बंद करके हमारे डेल्टा कॉन्टेक्टर को ऑन कर देता है। ये हमारी वायरिंग होती है। लेकिन अभी के केस में हमने क्या किया, अभी के केस में हमारे पास में टाइमर नहीं था, तो इसलिए हमने स्टार कॉन्टेक्टर को ही एक तरह के टाइमर की तरह उपयोग में लेंगे। कैसे लेंगे, अभी के इस वायरिंग के अनुसार जैसे आप स्टार्ट बटन को दबाते हो, जैसे आप इस स्टार्ट बटन को दबाओगे तो आपको इस स्टार्ट बटन को दस, 10 सेकेंड या जितनी देर तक आपको मोटर को स्टार में चलानी है तब तक आपको इसको दबाए रखना है, आपको इसको छोड़ना नहीं है। तो जैसे उदाहरण के लिए मान लीजिए कि मेरे को हमारी मोटर को 10 सेकंड तक स्टार में चलाना है और उसके बाद में हमारी मोटर को हमें डेल्टा में चलाना है। तो इसके लिए मैं क्या करूंगा, सबसे पहले मैं आऊंगा हमारे स्टार्ट बटन को 10 सेकंड तक दबाए रखूंगा। अब 10 सेकंड तक जैसे मैं दबा के रखता हूँ तो उस समय क्या-क्या चीजें होगी वो चीज एक बार आप समझ लीजिए। सबसे पहले चीज दोस्तों, हमारा जो फेस था वो फेस स्टॉप में आया, स्टॉप से निकला, स्टॉप बटन से निकला और निकल के हमारे स्टार्ट बटन के इनपुट में आ गया। अभी मैंने इस बटन को दबा रखा है, तो बटन को दबाने के चक्कर में क्या होगा, दबाने के चक्कर में होगा हमारा आउटपुट में यहाँ से फेस निकलेगा और फेस निकलकर हमारे एनसी टर्मिनल में आ जाएगा जो कि डेल्टा का एनसी है। लेकिन अभी हमारा डेल्टा कॉन्टेक्टर बंद है, तो डेल्टा कॉन्टेक्टर बंद होने के कारण हमारा जो एनसी है इस एनसी सप्लाई आउटपुट में निकलती रहेगी और निकल कर हमारे ए वन टर्मिनल में आ जाएगी। और जैसे हमारे ए वन टर्मिनल में सप्लाई आई हमारा ये स्टार कॉन्टेक्टर ऑन हो जाएगा। अब ये ऑन कब तक रहेगा, ये तब तक ऑन रहेगा जब तक हम हमारे इस स्टार बटन को छोड़ते नहीं है। तो इसलिए आपको क्या करना है, जब हम इस तरीके की वायरिंग करेंगे तो जब तक हमें हमारी मोटर स्टार में चलाना है तब तक हम हमारे इस बटन को दबा के रखेंगे, हम इसको छोड़ेंगे नहीं। तो अभी हमारा स्टार कॉन्टेक्टर तो ऑन हो गया, लेकिन हमने एक चीज देखी कि जब हम star delta starter की बात करते हैं तो हम स्टार्टिंग में क्या करते हैं, हमारे स्टार कॉन्टेक्टर के साथ साथ हमारे मेन कॉन्टेक्टर को भी ऑन करते हैं। तो मेन कॉन्टेक्टर अभी हमने इस वायरिंग के अंदर कैसे किया, तो दोस्तों देखिए मेन कॉन्टेक्टर ऑन करना भी काफी ज्यादा सिंपल था। हमने हमारे जो स्टार्ट बटन है इस स्टार्ट बटन के पहले से ही एक फेस ले लिया, यहाँ से पहले से एक फेस लेके हमने हमारा स्टार कॉन्टेक्टर के एनओ टर्मिनल में ले जाके जोड़ दिया। तो यहाँ पे आपको एनओ टर्मिनल फेस लाके जुड़ा हुआ दिख रहा है, तो यहाँ पे पर्पल कलर से मैंने इसे हाईलाइट कर रखा है। तो यहाँ पे जैसे मैंने फेस लाके जोड़ा, ये फेस हमारा यहीं पे ही रहेगा, ये तब तक यहीं पे ही रहेगा जब तक हमारा स्टार कॉन्टेक्टर ऑन नहीं होगा। तो अभी तो हमने इस बटन को दबा रखा है, तो दबा रखा है तो हमारा स्टार कॉन्टेक्टर ऑन है, तो ऑन होते ही हमारी इस एनओ की सप्लाई इधर से निकलने लग जाएगी और जैसे हमारी सप्लाई इधर से निकलेगी तो सप्लाई निकल के हमारे ए वन टर्मिनल पे आ जाएगी और ए वन टर्मिनल पे जैसे सप्लाई की हमारा मेन कॉन्टेक्टर भी ऑन हो जाएगा। तो इस तरीके से हमारा स्टार कॉन्टेक्टर और मेन कॉन्टेक्टर ऑन हो जाता है इस बटन को दबाते ही।
अब दोस्तों 10 सेकंड तक हमने इस बटन को दबाए रखा तो हमारा स्टार कॉन्ट्रैक्टर और मेन कॉन्ट्रैक्टर ऑन रहा, लेकिन जैसे हमने इसको छोड़ा तो उस केस में क्या होगा, हमारा स्टार कॉन्ट्रैक्टर बंद हो जाएगा, लेकिन हमारा मेन कॉन्ट्रैक्टर ऑन ही रहेगा। वो क्यों ऑन रहेगा? क्योंकि हमने इस मेन कॉन्ट्रैक्टर की होल्डिंग कर रखी है। तो होल्डिंग कहाँ से कर रखी है? तो आप देखिए होल्डिंग के लिए हमने क्या किया है, होल्डिंग के लिए हमने जो A1 terminal है, इस A1 terminal से मेन कॉन्टैक्ट A1 से हमने एनओ में एक सप्लाई जोड़ी, एक वायर को लाए और इसके दूसरे एनओ से हमने ले जाके हमने हमारे इस स्टॉप बटन के पहले ले जाके जोड़ दिया। तो एक बार के लिए हमारी सप्लाई यहाँ से जाएगी, उसके बाद में अगर हम इस बटन को छोड़ देंगे तो भी हमारी सप्लाई इस पीछे के रास्ते से चली जाएगी और हमारा कॉन्ट्रैक्टर ऑन ही रहेगा, हमारा कॉन्ट्रैक्टर बंद ही नहीं होगा। तो इस तरीके से हमारी होल्डिंग हो गई और हमारे दोनों कॉन्ट्रैक्टर की वायरिंग हो गई। लेकिन दोस्तों आखिरी के अंदर हमारा सिर्फ एक डेल्टा कॉन्ट्रैक्टर की वायरिंग बाकी थी। तो इस डेल्टा कॉन्ट्रैक्टर की वायरिंग हमने कैसे करी? तो इस डेल्टा कॉन्ट्रैक्टर की वायरिंग हमने इस स्टार कॉन्ट्रैक्टर की मदद से करी। आखिरकार ये हमने कैसे किया? तो हम सभी को पता है दोस्तों, हम स्टार कॉन्ट्रैक्टर और डेल्टा कॉन्ट्रैक्टर इन दोनों को एक एक करके चलाते हैं। यानी जब तक हमारा स्टार कॉन्ट्रैक्टर ऑन होता है तब तक हम डेल्टा कॉन्ट्रैक्टर ऑन नहीं करते, लेकिन जैसे ही हम हमारा स्टार कॉन्ट्रैक्टर बंद करते हैं उसी समय हमारा डेल्टा कॉन्ट्रैक्टर ऑन हो जाना चाहिए। तो इसके लिए अब हमने क्या किया था, हमने क्या दोस्तों, हमारा जो ये फेज यहाँ पे आ रहा था, जो हमारा इस मेन कॉन्ट्रैक्टर का फेज है ये यहाँ से हमारे पास में यहाँ पे आ रहा था, यहीं से हमने एक लूप लिया और लूप लेके हमने हमारे एनसी में जोड़ दिया। पर अब हमारा एनसी का काम क्या होता है, एनसी का काम ये होता है कि जब भी हमारे स्टार कॉन्ट्रैक्टर बंद होगा, जब भी हमारी सप्लाई बंद रहेगी, तब हमारा फेज हमारी दूसरी साइड से हमें मिलेगा। तो अभी के केस में हमारा क्या है, हमारा स्टार कॉन्ट्रैक्टर बंद हो गया क्योंकि अभी हमने 10 सेकंड तक बटन दबाया उसके बाद छोड़ दिया, तो बटन छोड़ते ही हमारा स्टार कॉन्ट्रैक्टर बंद हो गया। तो हमारी सप्लाई यहाँ पे रुकी हुई थी, वो अब हमें यहाँ से मिल जाएगी और यहाँ से जैसी सप्लाई मिलेगी तो इस वायर को ले जाके हमने कहाँ जोड़ रखा है, हमने हमारे इस डेल्टा कॉन्ट्रैक्टर A1 terminal पर जोड़ रखा है। तो जैसे ही हमारे A1 terminal फेस मिला तो हमारे डेल्टा कॉन्ट्रैक्टर भी ऑन हो जाएगा। तो दोस्तों एक सिंपल सी वायरिंग थी star delta starter के bina timer की मदद से। हो सकता है कि आपको थोड़ा बहुत इसमें कंफ्यूजन लगा होगा, लेकिन अगर आप इसको एक दो बार और देखोगे और समझोगे तो आपको ये काफी ज्यादा सिंपल लगेगी। मैं तो दोस्तों ये कहूंगा कि आप प्रैक्टिस के लिए क्या कीजिए, आप जो मैं सॉफ्टवेयर उपयोग कर रहा हूँ इसी सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कीजिए और आप प्रैक्टिकली इस वायरिंग को बनाने की कोशिश कीजिए। आप star delta starter के अलावा और भी कई सारी वायरिंग इस सॉफ्टवेयर की मदद से बना सकते हैं। अगर मैं इस सॉफ्टवेयर के बारे में आपको बताऊं तो इस सॉफ्टवेयर का नाम वंडरशेयर का EdrawMax सॉफ्टवेयर है। ये सॉफ्टवेयर दोस्तों आपको काफी ज्यादा मदद करता है हमारे इलेक्ट्रिकल की वायरिंग में, हमारे इलेक्ट्रिकल अगर हम कुछ भी चीज करना चाह रहे हैं तो हमें काफी ज्यादा मदद करता है। यह सॉफ्टवेयर बिल्कुल फ्री में इंस्टॉल हो जाता है, फ्री में हम इसका यूज भी कर सकते हैं। आप इसको इंस्टॉल कीजिए, इसका जो लिंक है आपको video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप डायरेक्ट इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करके इस तरीके की वायरिंग बनाइए। तो दोस्तों ये वायरिंग हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इन दोनों ही वायरिंग को सेव कर लेते हैं। सेव करने के लिए यहाँ पे वंडरशेयर के सॉफ्टवेयर के अंदर काफी ज्यादा अच्छा सिस्टम है। यहाँ पे मैं इस हमारी फाइल को किसी भी फॉर्मेट में सेव कर सकता हूँ, एक्सेल में, पीडीएफ में, किसी में भी कर सकता हूँ। तो अभी मैं यहाँ पे इसे पीडीएफ में सेव कर लेता हूँ। तो ड्राइंग 3 को मैं पीडीएफ में सेव कर रहा हूँ, यहाँ पे मैंने इसे सेव कर लिया। तो अभी आप यहाँ पे इसे देख सकते हो। इसके अलावा अगर मैं इस पहली वाली ड्राइंग को भी सेव करना चाहूँ तो यहाँ पे मैं इसे फाइल में जाके सेव कर सकता हूँ। तो सेव करने के लिए वापस से मैं यहाँ पे इसे पीडीएफ में ही सेव कर लूंगा। तो यहाँ पे आप इसे पीडीएफ में भी देख सकते हो। इसके अलावा दोस्तों इस सॉफ्टवेयर के अंदर और भी कई सारी चीजें हैं। अगर मैं आपको थोड़ा सा बताऊं तो यहाँ पर हमें कई सारे टेम्पलेट का फीचर देखने को मिलता है।
मतलब कि अगर मैं किसी तरीके की वायरिंग बनाना चाह रहा हूँ, डायग्राम बनाना चाह रहा हूँ, तो यहाँ पर मेरे पास में ऑलरेडी पहले से ही हमको वायरिंग डायग्राम देखने को मिलते हैं। मैं डायरेक्ट सिर्फ एक क्लिक करके यहाँ पे इसमें क्लिक करके यूज इमीडिएटली करके मैं इसको प्रैक्टिकली खुद के लिए यूज में ले सकता हूँ। तो वहाँ पे मेरे को कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, मेरे को किसी तरीके का कहीं पे भी कॉपीराइट नहीं आएगा। तो ये भी फायदा है इस सॉफ्टवेयर का। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर हमारे इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड भी कई सारी हमें वायरिंग देखने को मिल जाती है, डायग्राम देखने को मिल जाते हैं, तो वो भी बेनिफिट हो जाता है। साथ ही साथ वायरिंग बनाते समय हमें जो सिंबल की जरूरत पड़ती है वो सिंबल के लिए भी यहाँ पे लाइब्रेरी दे रखी है। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे हमारे पास में इलेक्ट्रिकल के सभी तरीके के सिंबल देखने को मिल जाते हैं। मैं डायरेक्ट यहाँ से किसी भी सिंबल का उपयोग कर सकता हूँ। तो ये एक और बेनिफिट इस सॉफ्टवेयर का हमें मिल जाता है। मैं आपको जो लिंक दूंगा वो लिंक आपको इस साइट का दूंगा। इस साइट पे आके आप डायरेक्ट यहाँ से इसे ट्राई फ्री कीजिए, आपको फिर फ्री में डाउनलोड हो जाएगा। अगर आप इसे विंडोज में यूज करना चाहते हो विंडोज में भी कर सकते हो, मैक है अगर आपके पास में एप्पल का लैपटॉप है तो आप उसमें कर सकते हो, लिनक्स में कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों वेब में भी कर सकते हो। वेब का मतलब होता है दोस्तों हमें इस सॉफ्टवेयर को बिना इंस्टॉल किए हमारे इस सॉफ्टवेयर को हम हमारे ब्राउजर में उपयोग कर सके। तो ये चीज भी इस सॉफ्टवेयर की हमें मिल जाती है, तो ये काफी ज्यादा अच्छी है, तो इसका भी आप फायदा उठा सकते हो। आप video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक को चेक करो। अगर आपके पास विंडोज है तो विंडोज में डाउनलोड करके आप इस सॉफ्टवेयर का प्रैक्टिकल यूज करो। अगर आपके पास विंडोज नहीं है तो उस समय आप वेब में जाके आसानी से इस तरीके की वायरिंग बनाइए और प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस कीजिए कि आखिर किस तरीके से कौन से वायर का उपयोग कहाँ हो रहा है। अगर आपको कुछ भी डाउट रहे तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आपके कमेंट का जरूर रिप्लाई करूंगा, आपको कोई भी समस्या नहीं होगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आज की इस video के माध्यम से आपको star delta starter की पावर और कंट्रोल दोनों वायरिंग पूरी तरीके से कंप्लीट हो गई होगी, जो कि हम bina timer के देख रहे थे। आपको यह video कैसा लगा प्लीज इस video को लाइक करके जरूर बताएं। अगर आपका कोई भी सवाल इस video को पड़ता है इलेक्ट्रिकल इमरजेंसी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल पसंद करते हैं आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।